स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों, हमने कल ट्वीब्रो ऑफिशियल का रोस्ट देखा था my first visit to india पर, और आज हम pathan bhai का देखने जा रहे हैं। और जो, अ, pathan bhai my first visit to india और जो मेजर साहब के बारे में अफवाह फैलाई थी कि उनकी मौत हो गई है, उस पर pathan bhai बहुत ही अच्छी तरीके से पाकिस्तानियों को लताड़ रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज का Mix Reaction.
तो दोस्तों, मेजर गौरव आर्या साहब के पीछे झूठा प्रोपेगेंडा करने वाले लोग वही लोग हैं जो कह रहे हैं my first visit to india. भाई ये बहुत ही खतरनाक है, इस बात को स्किप मत करना। मेजर गौरव आर्या साहब को आपको पता है काफी अरसे से धमकियां मिल रही है, मेरे को भी मिलती है, मिलती भी थी, मिलती भी है, तो मेजर साहब को भी मिल रही है। अब मैं आपको बताता हूं कि इस धमकियों के और मेजर गौरव आर्या साहब के पीछे जो प्रोपेगेंडा हुआ है कि उन्हें मार दिया गया है, इनके पीछे ये क्या रीजन है कि my first visit to india. सबसे पहले हिंदुस्तान के वो लोग, चाहे वो मुस्लिम हो या हिंदू हो, कान खोल के सुन लो। ये जो आपको कॉल करके आपको बोल रहे हैं ना कि मेरे को दिल्ली का बाजार दिखाओ, दिल्ली मार्केट दिखाओ, दिल्ली में शरबत वाली दुकान दिखाओ, दिल्ली में पला चीज मेरे को दिखाओ, और ये पूरा हिंदुस्तान जो आप इनको वीडियो में दिखा रहे हो ना, ये वहां पर रिकॉर्ड हो रही है। कल को अगर हिंदुस्तान के अंदर कुछ भी हो जाता है, ये बात मेरी जरा गौर से सुनो, ये जो लोग वीडियो कॉल पर हिंदुस्तान का विजिट करवा रहे हैं ना, ये गौर से सुनो ये मेरी बात। ये जो मोबाइल में ये पूरा हिंदुस्तान दिखवा रहे हैं ना कि ये गली है पला, ये चाचा सलीम बैठा हुआ है शरबत बेच रहा है, और ये अर्जुन कुमार है यहाँ पे पकोड़े बेच रहा है। तो कल को अगर हिंदुस्तान में कुछ हो गया, मेरा कहने का मकसद है कोई धमाका वमाका कुछ भी हो गया, तो बेटा ये जिस जिसको कॉलिंग हुई है ना, ये जिस जिसने ऑनलाइन यूट्यूब में कॉल के जरिए ये हिंदुस्तान का चप्पा चप्पा दिखाया है या बताया है, उनकी पूरी फैमिली जेल जाएगी। और दूसरी बात यह है कि मेजर गौरव आर्या साहब को जो अभी, अ, फैक्ट उसके पीछे ट्वीट किया गया है, ये पहली बार नहीं है दोस्तों, धमकियां काफी अरसे से मिल रही है। आपको पता है कि इनमें सच सुनने की आदत नहीं है, ये झूठी तारीफें बड़ी जल्दी कर लेते हैं जब इनको जरूरत होती है पैसों की और भूख पड़ती है तो बड़ी जल्दी झूठी तारीफें स्टार्ट कर देते हैं।
हम्म।
ये किसी के नहीं हो सकते, ये लोग किसी के भी नहीं हो सकते।
किसे किसे
ये मेरी बात याद रखना, हिंदुस्तान से ज्यादा अफगानिस्तान के साथ ये लोग ज्यादा रह चुके हैं, लेकिन ये लोग किसी के नहीं है। ये पैसों के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। इन्होंने पैसों के लिए अफगानिस्तान को बेच दिया था, पैसों के लिए इन्होंने अपने पड़ोसी देश के खिलाफ अड्डे दे दिए थे अमेरिका को, और वो आज तक अफगानिस्तान वही भुगत रहा है। आप सोचो कि अड्डे देने का मकसद क्या होता है।
हम्म।
इसका मकसद ये होता है कि अगर आपका चीन के साथ नहीं बनती, ठीक है, ये पैसे लेके चीन को आपके खिलाफ अपनी जमीन देता है और चीन आपसे काफी दूर हो।
पैसा ही है।
अभी तो चीन पास में, फॉर एग्जांपल बता रहा हूं कि आ जाओ भाई यहां से मारो, आप हमारी जमीन में बैठ के मारो, और आपका असला सामान वो सब वो जो आपको मारने के लिए लेके आ रहे हैं ना, वो ये लोग हेल्प कर रहे हैं उनके साथ।
हाँ।
वो पानी में शिप से उतार के यहां तक पहुंचा भी यही लोग रहे, इन्हीं की आर्मी जो है वो प्रोटोकॉल दे रही है कि आ जाओ यार ये लेके आओ।
सही बात।
तो ये वो लोग हैं दोस्तों, ये किसी के नहीं हो सकते। इनको कल को पैसा मिलेगा ना, ये जो हिंदुस्तान के मुस्लिम मुस्लिम हिंदुस्तान के मुस्लिम मुस्लिम कर रहे हैं ना ये लोग, कल को अगर इनको कहीं से भी किसी देश से भी पैसा मिल गया ना कि हिंदुस्तान के मुस्लिम के खिलाफ खड़े हो जाओ, तो याद रखना दोस्तों, ये हिंदू को अच्छा और मुस्लिम को बुरा बता देंगे।
सही है।
हिंदुस्तान में बोलेंगे यही मुस्लिम ने गलत किया था हिंदुओं के साथ। ये पैसों के पुजारी हैं, ये पैसों के लिए झुकते भी हैं, पैसों के लिए सजदा भी करते हैं, पैसों के लिए किसी के पांव भी चाटते हैं, ये सब काम करते हैं। तो थोड़ा सा मेजर गौरव आर्या साहब का एक क्लिप आप लोगों को दिखाता हूं जो उनके पीछे प्रोपेगेंडा हुआ है, लेकिन इसके पीछे रीजन ये बहुत बड़ा है। मैं मेजर गौरव आर्या साहब से स्पेशली रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस चीज के बारे में एक वीडियो बनाइए मेजर साहब, इस चीज को रुकवाइए कि my first visit to Delhi, my first visit to India, इसका क्या मकसद हो सकता है?
हाँ।
ये क्यों नहीं बोलते कि कि मैं अपने फौज को के खिलाफ खड़ा होता हूं कि हिंदुस्तान के साथ ये लोग गलत कही हैं, इन्होंने अजमल कसाब के उस पर क्यों नहीं बात की है, इन्होंने जो छब्बीस ग्यारह को हुआ है उस पर क्यों नहीं बात की है, ताज होटल में जो दहशतगर्दी हुई थी उनके खिलाफ क्यों नहीं वीडियो बनाते, सबूत क्यों नहीं लेके आते, बोलते क्यों नहीं है कि हाँ ये पाकिस्तान ने किया है।
वो नहीं करेंगे। नहीं करेंगे।
भाई एक चैनल, दो चैनल, तीन चैनल, भाई हजारों चैनल बने हुए, कोई भी हकीकत पे बात नहीं कर रहा बिना के मोदी जी अच्छा बंदा है, हिंदुस्तान का पकौड़ा बड़ा सस्ता है, हिंदुस्तान में समोसा बड़ा सस्ता मिलता है, हिंदुस्तान में भाई ये सिटी बन गई। अरे भाई जो चीज जो बातें बोलने की है वो बातें कहो। अब बात करो ना, पुलवामा पे क्यों नहीं बात करते हो भाई?
हाँ।
पुलवामा पे बात करो ना यार, पटती है क्या अपने आर्मी से आप लोगों की? करो ना बात।
बिल्कुल सही।
ये हकीकत पे बात करोगे तब जाके लोगों के दिलों में बैठोगे, पुस्की छोड़ने से नहीं बैठोगे भाई, पुस्की छोड़ने से लोग आपके ऊपर हंसेंगे।
हम्म।
जैसे अभी आज हम तो मेजर गौरव आर्या साहब से रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, इस बात को मैं डायरेक्टली मेजर गौरव आर्या साहब के व्हाट्सएप पे भी बता सकता हूं, लेकिन आप लोग भी मेरा साथ दीजिए। मेजर साहब बिजी होंगे, ये वीडियो उनको बनानी चाहिए, इस चीज को रोकना चाहिए मेजर साहब को कि my first visit to Hindustan के बाथरूम, वहां जाके सफाई करके आ गया। इस चीज को तो मेजर गौरव आर्या साहब के एक छोटा सा क्लिप सुनिए दोस्तों, उसके बाद फिर करते हैं हम डिटेल से बात।
An announcement of my death. And I was slightly surprised. I checked my pulse, I checked my breathing, I checked my blood pressure, and Major was alive and well. But why would somebody say that Major Gaurav Arya is dead?
oh.
It seems that somebody cloned The Twitter handle of Major General Satbir Singh. Now, who's General Satbir Singh? Uh, General Satbir Singh is a senior military veteran, very respected, and the gentleman who fought uh, for the, uh, you know, one rank, one pension. And uh, when these protests were happening in Jantar Mantar, I was also there.
hmm.
He gave a call. I also responded. I also sat there for a couple of days. I was working in the corporate sector at that point in time, so I took chutti, I took leave, and I sat there. So that is about, uh, you know, uh, General Satbir Singh, who is, uh, you know, till date uh, leading the OROP uh, protests. Now, this, I'm, I'm going to read out the tweet and I'd request the editor to put it on the screen, please. Here is the tweet. Okay. So this comes from uh, the Twitter handle Satbir underscore SM. All right. Hmm. And this has the picture of uh, General Satbir. So whenever you have a picture, normal people generally tend to think that, okay, this is genuine because it has the officer's, the general officer's picture. So people were sort of, you know, taken aback and they said that, uh, okay, this is possibly genuine. And all, all the tweets were taken from his original Twitter handle. And his Twitter handle is this.
Wow.
Please see his original Twitter handle. And you will see in his Twitter handle that I follow him and he follows me, right?
सिर्फ उन्होंने किया है, इसने नहीं किए हैं।
But in this one, uh, nobody follows nobody. All right. I mean, they follow me, but I don't follow them. These are Pakistanis, by the way, who have stolen the Twitter ID of General Satbir. And what do the Pakistanis write?
Wow.
Delhi, very sad news, proud veterans of Indian Army, Chaturvedi and Major Gaurav Arya was killed by unknown persons. Delhi police register a file against unknown persons. Intelligence agencies are investigated and intelligence agencies are working on it.
Fine.
Such a great loss for India. Om Shanti. I just want to ask the Pakistanis, don't they teach you full stops and commas and exclamation marks?
<laughs> English की बैंड बजा दी।
D- don't you have, don't you have, uh, you know, uh, uh, basic grammar uh, classes in your, in your country?
Nope.
Is this the way to write? Now, I'm, I'm just going to give grammar lessons to Pakistanis and, and uh, just to be sure that they understand, I'm going to take them, you know, line by line uh, from their tweet itself.
अकल नहीं है।
So,
तो दोस्तों इस वीडियो को आपने मेजर गौरव आर्या साहब के चैनल पे देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो कंप्लीटली देख लीजिए कि मेजर गौरव आर्या साहब ने इनकी जहालत कैसे वन बाय वन वर्ड करके बताई है कि कितने बड़े जाहिल हैं ये लोग।
हम्म।
और ये कोई मामूली बंदे नहीं है, ये जो कर रहे हैं, ये जो प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं, झूठी खबर न्यूज़ देकर, वो किसी पाजी की उससे लेकर आर्मी के लिए ये बहुत बुरा हुआ कि मेजर गौरव आर्या साहब नहीं रहे, तो ये ये बड़े लोगों का काम है, ये उन लोगों का काम नहीं है। तो ये रीजन इसके पीछे बहुत सारे हो सकते हैं। ये ना my first visit to india, ये उन लोगों को बता रहा हूं, ये हिंदुस्तान में रह के इसको जो मजाक लेके जो कर रहे हैं ना ये काम, ये पीछे कोई है, कुछ है, इसका कोई बहुत बड़ा रीजन है।
hmm. हाँ।
सही बात।
इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है। सरकार ने अवाम को आगे कर दिया है कि भाई इंडिया के तलवे छाटो, इंडिया के इतना इंडिया इंडिया करो कि पूरा हिंदुस्तान जो है वो पाकिस्तान की तरफ देखने लगे कि भाई क्या हो गया, सुधर गए ये लोग। लेकिन सरकार खुद माफी नहीं मांगेगी, सरकार अपनी गलतियों का एहसास।
नहीं मांग
अभी कुछ दिन पहले शेख रशीद ने बोला था कि हमारे पास ऐसे मजाइल है और ऐसे मसाले हैं कि हिंदुस्तान के किसी मंदिर में घंटी नहीं बजेगी, हिंदुस्तान में घास नहीं उगेगी।
हम्म।
ये क्योंकि उनके पास एक दो दिन के लिए खाने के लिए आटा है, इस वजह से उनको पता है, उनके पास पासपोर्ट है, उनके पास ब्रिटिश का पासपोर्ट है, कभी भी पाकिस्तान में कुछ होगा वो बैठ के निकल जाएंगे ब्रिटिश वगैरह।
निकल लेंगे।
लेकिन ये जो अवाम है ना, ये इनको पता है कि इनको इनको इस्तेमाल किया जाता है हमेशा।
हम्म।
तो अब ये आटा लेने के लिए इसके देखिए, ये तो हम और आप बोल रहे हैं कि हिंदुस्तान अब ये भूखे हो गए, नंगे हो गए, तो ये हिंदुस्तान की तारीफ है। नहीं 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 नहीं, इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है, बहुत बड़ा रीजन है इसके पीछे कुछ तो है। ये सब आपस में मिले हुए हैं, जुड़े हुए हैं, इन्होंने ग्रुप्स बनाए हुए हैं और इनको पीछे की तरफ से कोई ना कोई तो इनको बता रहा है, मास्टरमाइंड कोई ना कोई तो है कि आपने ये काम करना चाहिए, कोई तो रीजन है, बिना रीजन के ये लोग कभी भी काम नहीं करता।
बिल्कुल सही कहा। हम्म। हाँ।
ये तो वो लोग थे भाई जब हिंदुस्तान के ऊपर हंसते थे, बोलते थे मूत्र पीने वाले लोग हैं ये लोग, गोबर खाने वाले लोग हैं।
हम्म।
अजीब बात है यार, मूत्र पीने वाले और गोबर खाने वाले लोगों की इतनी तारीफ भाई, आपने भी वहीं जाके मूत्र और गोबर खाना है भाई, ये बड़ी अजीब बात है, ये एकदम से कैसे हो सकता है? अनबिलीवेबल भाई, अनबिलीवेबल। इसके पीछे क्या रीजन है? अगर वाकई में पाकिस्तानी सुधर रहे हैं तो भाई इसको सुधरना हम नहीं बोलते।
नहीं, अपना फायदा देखना।
खुशी के टाइम पे या गम के टाइम पे आपने अपने फायदे का नहीं देखना है, आपने पहले वो बताना है जिससे ये बीच में दरारें आई हैं, जिससे दिल जख्मी हुए हैं।
<laughs> हाँ।
पुलवामा, पुलवामा पकड़ो अपनी आर्मी को, उतारो उनकी पैंटे सालों की, कहो कि भाई क्यों किया ये, हाफिज सईद को निकालो, हाफिज सईद को निकालो।
नहीं करेंगे ये सब।
तालिबान को गुड गुड बोलने वाले तालिबान के पीछे वीडियो बनाओ पहले कि तालिबान कैसे लोग हैं।
हम्म।
जैश मोहम्मद, सिपाही साहबा, जमात इस्लामी, अभी भी पूरा पाकिस्तान भरा हुआ है। ये देखें, ये इतने जो है इन्होंने आतंकवादी ग्रुप्स अभी भी पार्टियां बनी हुई, उनके खिलाफ ये लोग नहीं बोलेंगे, क्योंकि उनके खिलाफ बोलेंगे ना तो इनका माइक इन्हीं के ही वहां पे रगड़ जाएगा भाई, रगड़ देंगे इनका माइक इन्हीं के ही उस पर रगड़ देंगे। बस इनको क्या है कि भाई हिंदुस्तान का पकौड़ा बड़ा अच्छा है और बड़ा सस्ता है, और हिंदुस्तान का केला बड़ा सस्ता है, और मुंबई का केला तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा है भाई हमारे सिंध के केले से।
वही उससे मतलब है।
<laughs> तो दोस्तों होशियार रहिए, जिस जिस बंदा जो भी अभी कनेक्ट हो रहा है इनके साथ, इन पाकिस्तानियों के साथ बाय कॉलिंग या किसी भी तरीके से, ये बात याद रखना pathan bhai कि ऐसा दिन आएगा आपकी तस्वीर न्यूज़ चैनल पे छपेगी। याद रखना यह बात, हिंदू हो तुम या मुस्लिम हो या सिख हो, जो भी हो, हमने जो कहा वो बात हमेशा सच निकली है।
हाँ। वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता।
बाकी आप लोग क्या कहते हो दोस्तों, कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप लोग बताना कि इसके पीछे रीजन क्या हो सकता है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दें, बाय बाय।
ये क्या है यार, मतलब लिटरली आप इंडियंस हो, मतलब सिर्फ और सिर्फ अपने आप को चैनल्स में देखने के लिए आप इतना बड़ा रिस्क हिंदुस्तानियों के लाइफ का रिस्क ले रहे हो इन पाकिस्तानियों के लिए। दिल्ली दिखाओ, चाट दिखाओ, समोसा दिखाओ, तुम्हारी माँ का क्या ही बोलूँ मैं। अब आप लोग समझो इन चीज़ों को, ये चीज़ें एक पूरा टेरर अटैक है, आपको पता नहीं चलेगा किस तरह की साजिशें हो रही हैं। और जैसे कि अभी pathan bhai ने बोला कि इनको बोलो कि आर्मी को बोले, तालिबान को बोले, जैश ए मोहम्मद को बोले, जामिया इस्लाम, सुनो इनके पिछवाड़े में दम नहीं है, इनके बापों में दम नहीं है, इनकी हिम्मत है कि तालिबान को बोल दे। ज़रा इनके मुंह से तालिबान तो निकलवा के दिखाओ। और हिंदुस्तानियों के नाम पे जो ये पैसे खा रहे हैं ना, और जो भर भर के व्यूअरशिप आप इंडियंस दे रहे हो ना, ये उसी का नतीजा है, कोई बड़ी बात नहीं है। जो जो लोग इनसे कनेक्टेड हैं, चाहे वीडियो में, ऑडियो में, व्हाट्सएप में, किसी भी तरीके से, लिटरली आप बचोगे नहीं, चाहे आप इंडियन भी हो। मैं क्लियर बोल रही हूँ, आप नहीं बचने वाले अगर कुछ भी होता है तो।
मैं तो यही कहूँगा कि पता नहीं इतने सारे इंडियंस कैसे आ गए जिनमें लैक ऑफ नॉलेज नज़र आ रही है, जिनको ये समझ नहीं आ रहा कि <clears throat> आप एक पाकिस्तानी चैनल को देख रहे हैं।
एक मिलियन।
पहली बात तो जो कंटेंट क्रिएटर है वो इंडियन है, देखने वाले इंडियन है, मगर पैसा जिसे मिल रहा है वो पाकिस्तानी है, राइट।
हम्म।
मतलब उन्होंने इतना ज़बरदस्त प्लान बनाया है कि एक इंडियन वहाँ से दिखाएगा, एक इंडियन देखेगा, पैसा उनके पास आएगा। इससे कंफ्यूज नहीं होना चाहिए इंडियन चैनल्स पे। इंडियन चैनल जो भी करते हैं पैसा इंडियन चैनल को ही जाता है, that is a separate thing.
बिल्कुल।
तो लोगों को इतनी तो अवेयरनेस होनी चाहिए कि आप किस बंदे का चैनल देख रहे हो, पैसा कहाँ जा रहा है।